तो आज आपको दिखाते हैं हर बच्छी जो हम रास्ते में करेंगे आपको गुमाते हैं तो अभी मैं अपना बैक पहने लगा हूं तो अभी बस बारी है गर से निकलने की गर में कोई नहीं है आज तो मुझे छोड़ने भी कोई नहीं जाएगा अड़े तक और मुझे जाना पड़ेगा पैदल और बस पर तो मैं अभी चलता हूं मगर से बाई निकलना सामने मेरे फैंसे बात करते हैं लोग देखते हो क्या नाम है मेरे चैनल का इसमान लोग मुझे भी ख़ला लो फूटबाल यह नाम क्या तुमारा अरहम और उसके बाद मुझे गर के पास ही रिक्षा मिल गया और मुझे जाना था अड़े पर तो बाई सामने मुझे अड़े पर उतार दिया था और मुझे यहां से एक बस लेनी थी अपने होस्टल तक पहुंचने के लिए बस भी मिल गई है इसमें पैट गया हूं खाली बास लेट कर गया हूं आपके बाई ऐसे रिलेक्स होके जाता है जहां भी जाते हैं मगर यह इस पर रिलेक्स हो ज्यादा था बस मिल गए थी तीस मिन बाद बाई ने पंचा दिया है मुझे मेरी यूनिवस्टी के सामने और यह बिल्डिंग मुझे बहुत प्यारी लगती है ज यह बहुत अच्छा होस्टल है यहां पर क्योंकि इसमें मैं रहता हूं और यह आप होस्टल दू चेक करें आपको जूम करके दिखा रहे हैं वह सामने यह होस्टल है मेरा यहां पर जाना है मुझे अभी सामने कुछ भी नज़र रिकिस्तान वाला स्थीन है बस कुछ मकान बने हुए हैं यह बने हैं दो सामने मुकान बने हुए हैं और यहां पर एक दो मुकान और बने हैं यह एक वो कफी आगे मुकान है आपको जूम करके दिखाते हैं यहां से और यह इन सब में से सबसे अच्छा जो मुकान है वह हमारा होस्टल है क्योंकि उस होस्टल में मैं हूं मैं अच्छा हूं तो मेरा होस्टल भी अच्छा बन जाता है इस लिए और मैं पहुंच गया था अपने होस्टल और थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए